नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल shorthand team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिक्टेशन लेंगे। पहली बार में इसे हम लोग 70 की स्पीड में लिखेंगे, दूसरी बार में 80 की स्पीड में, तीसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 90 की स्पीड में लेने वाले हैं। लेकिन अगर आपको ये नहीं पता है कि इसको संकेत लिपि में किस प्रकार से लिखा जा सकता है, यानी इसके प्रत्येक शब्द की आउटलाइन क्या होगी, तो आप इसके पहले वाले वीडियो को जा करके देख लें। उसमें हमने एक एक शब्द की आउटलाइन को लिख करके बताया है। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भारतीय जनता पार्टी का उल्लेख करते हुए इन नेताओं ने कहा कि पहले वह डॉक्टर शर्मा को राष्ट्रपति पद के लिए आदर्श उम्मीदवार मान रही थी, लेकिन जब उसे उपराष्ट्रपति पद दिए जाने का आश्वासन नहीं मिला तो उसने डॉक्टर शर्मा का विरोध करने का फैसला कर लिया। उन्होंने कहा कि यदि भाजपा मानती है कि उपराष्ट्रपति पद विपक्ष को मिलना चाहिए तो उसे इस बारे में विपक्षी दलों के बीच आम सहमति बनाने का प्रयास करना चाहिए था। उन्होंने कहा कि जनता दल और भाजपा द्वारा श्री जी जी स्वेल का समर्थन किए जाने से श्री वीपी सिंह और भाजपा की साठगांठ खुलकर सामने आ गई है। इन नेताओं ने वामपंथी दलों, विशेषकर मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी का साथ नहीं दिए जाने पर खुशी जाहिर की। श्री उपेंद्र ने कहा कि अब तक 20 राजनीतिक दल डॉक्टर शर्मा की उम्मीदवारी के समर्थन की घोषणा कर चुके हैं, इसलिए उन्हें कांग्रेस का नहीं बल्कि आम सहमति का उम्मीदवार माना जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि इन राजनीतिक दलों के कुल मिलाकर 6 लाख से अधिक वोट हैं।
इसलिए डॉक्टर शर्मा का जीतना तय है। उन्होंने कहा कि जिन नौ राजनीतिक दलों ने अभी तक किसी भी उम्मीदवार के समर्थन की घोषणा नहीं की है, उनसे संपर्क किया जा रहा है तथा पूरी आशा है कि वे डॉक्टर शर्मा का समर्थन करेंगे। उन्होंने कहा कि श्री स्वेल की उम्मीदवारी के समर्थन की अभी तक सिर्फ पाँच दलों ने घोषणा की है। स्टॉप। दोस्तों, दूसरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भारतीय जनता पार्टी का उल्लेख करते हुए इन नेताओं ने कहा कि पहले वह डॉक्टर शर्मा को राष्ट्रपति पद के लिए आदर्श उम्मीदवार मान रही थी, लेकिन जब उसे उपराष्ट्रपति पद दिए जाने का आश्वासन नहीं मिला तो उसने डॉक्टर शर्मा का विरोध करने का फैसला कर लिया। उन्होंने कहा कि यदि भाजपा मानती है कि उपराष्ट्रपति पद विपक्ष को मिलना चाहिए तो उसे इस बारे में विपक्षी दलों के बीच आम सहमति बनाने का प्रयास करना चाहिए था। उन्होंने कहा कि जनता दल और भाजपा द्वारा श्री जी जी स्वेल का समर्थन किए जाने से श्री वीपी सिंह और भाजपा की साठगांठ खुलकर सामने आ गई है। इन नेताओं ने वामपंथी दलों, विशेषकर मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी का साथ नहीं दिए जाने पर खुशी जाहिर की। श्री उपेंद्र ने कहा कि अब तक 20 राजनीतिक दल डॉक्टर शर्मा की उम्मीदवारी के समर्थन की घोषणा कर चुके हैं।
इसलिए उन्हें कांग्रेस का नहीं बल्कि आम सहमति का उम्मीदवार माना जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि इन राजनीतिक दलों के कुल मिलाकर छह लाख से अधिक वोट हैं, इसलिए डॉक्टर शर्मा का जीतना तय है। उन्होंने कहा कि जिन नौ राजनीतिक दलों ने अभी तक किसी भी उम्मीदवार के समर्थन की घोषणा नहीं की है, उनसे संपर्क किया जा रहा है तथा पूरी आशा है कि वे डॉक्टर शर्मा का समर्थन करेंगे। उन्होंने कहा कि श्री स्वेल की उम्मीदवारी के समर्थन की अभी तक सिर्फ पाँच दलों ने घोषणा की है। स्टॉप। दोस्तों, आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग नब्बे की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भारतीय जनता पार्टी का उल्लेख करते हुए इन नेताओं ने कहा कि पहले वह डॉक्टर शर्मा को राष्ट्रपति पद के लिए आदर्श उम्मीदवार मान रही थी, लेकिन जब उसे उपराष्ट्रपति पद दिए जाने का आश्वासन नहीं मिला तो उसने डॉक्टर शर्मा का विरोध करने का फैसला कर लिया। उन्होंने कहा कि यदि भाजपा मानती है कि उपराष्ट्रपति पद विपक्ष को मिलना चाहिए तो उसे इस बारे में विपक्षी दलों के बीच आम सहमति बनाने का प्रयास करना चाहिए था। उन्होंने कहा कि जनता दल और भाजपा द्वारा श्री जी जी स्वेल का समर्थन किए जाने से श्री वीपी सिंह और भाजपा की साठगांठ खुलकर सामने आ गई है। इन नेताओं ने वामपंथी दलों, विशेषकर मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी का साथ नहीं दिए जाने पर खुशी जाहिर की। श्री उपेंद्र ने कहा कि अब तक 20 राजनीतिक दल डॉक्टर शर्मा की उम्मीदवारी के समर्थन की घोषणा कर चुके हैं, इसलिए उन्हें कांग्रेस का नहीं बल्कि आम सहमति का उम्मीदवार माना जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि इन राजनीतिक दलों के कुल मिलाकर छह लाख से अधिक वोट हैं, इसलिए डॉक्टर शर्मा का जीतना तय है। उन्होंने कहा कि जिन नौ राजनीतिक दलों ने अभी तक किसी भी उम्मीदवार के समर्थन की घोषणा नहीं की है, उनसे संपर्क किया जा रहा है तथा पूरी आशा है कि वे डॉक्टर शर्मा का समर्थन करेंगे। उन्होंने कहा कि श्री सोयल की उम्मीदवारी के समर्थन की अभी तक सिर्फ पाँच दलों ने घोषणा की है। स्टॉप। तो दोस्तों, इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।